पर थेशने 5 पारफ भारत वर्ष में सरावन मास में सुकल पक्स की पंचमी को नाग पंचमी के रूप में मनाया जाता है इस बार नाग पंचमी सौमा यानि आज मनाया जाएगी लेकिन बड़ी बाती है कि इस दफ़ा उन नागों के फनों को कुचलने की तयारी है जो भारत में डसने के लिए कुंडली मारे बैठे हैं ये नाग बहुत दिनों तक भारत का दूद पीकर भारत के खिलाफ जैर उगलते रहे हैं अब इनके दंत और विस्की थैली निकालने का वक्त है मतरब नागों के बीच बैठे भारत विरोधी नागों का देर रात से फन मसलने का काम चल निकला है कल साम कैमरे के सामने बैठ कर भारत और पाकिस्तान को संयम बरतने की सलाथ देने वाले उमर अबदुल्ला मैबुबा मुप्ति को नजरबंद कर दिया गाया है यह दोनों नेता पिछले कुछ दिनों से अधिकी बकलोली कर रहे थी आलम यह था कि मैबुबा मुप्ति ने कल घाटी के सभी दलों की संयुक बैठक आयूजित की थी जिसमें भारत को धमकाने वाले अंदाज में बात की गई बड़ी बात यह है कि बैठक के बाद प्रेस कॉनफरेंस में इन नेताओं को जम्हूरियत कस्मीरियत जैसे सब्द भी याद आए लेकिन यह मोदी सरकार है यह भावनाओं और सैद में लिप्टे सब्दों से प्रेज करती है महबुबा मुप्ती ने दूसरा ड्रामा यह रचा की देर साम अपने घर के बार इसकेंडल मार्च निकाला जिसका मत्रम था की इसकेंडल मार्च के माध्धम से वे बड़ा सकेंडल करके गुल खिलाने की फिराक में है भारत सरकार समन चुकी है कि अब पानी को नहीं उबलने देना चाहिए अन्या था उसके छलकने से फोले पड़ने का डर है इसलिए आधी रात के बाद फारुक अबदुल्ला, महबुबा मुप्ती, उमर अबदुल्ला और कस्मीर के कई अन्या नागों को नाग पंचपी से पहले ही पिटारे में बंद कर दिया है अब यह तब तक खामोस रहेंगे, जब तक भारत सरकार की योजना कस्मीर में पूरी तरह परवान नहीं चड़ जाती है महबुबा मुप्ती और उमर अबदुल्ला को देर रात गरपतार करने की सूचना ट्वीटर के मार्दम से सार्वजनिक हुई जिसके बाद दिल्ली में बैठे कुछ नाग भी सक्रिय हो गई ट्वीटर का योद्धा माने जाने वाले ससी थरूर ने इस कारवाई पर अपना माथा फोड़ा है यह वही ससी थरूर है जिन पर सुनंदा केस का लोपा अभी तक चल रहा है ससी थरूर ने ट्वीटर को ही लोगसभा का परसंकाल बना दिया उन्होंने लिखा जम्मू कस्मीर में क्या चल रहा है क्यों नेताओं को आधी रात को गिरपतार किया जा रहा है जबकि उन्होंने कुछ गलत नहीं किया है कमाल की बात यह है कि कस्मीरी पंडितों के पलायन पर इन फंटर नेताओं ने कभी ऐसी मुखरता नहीं दिखाई जैसी की अब दिखा रहे हैं बड़ी बात यह भी है कि पिछले दिनों अमरनात्यात्र के दोरान पाकिस्तान ने रिमित हतियार मिले लेकिन कभी नों ने पाकिस्तान की निंदा नहीं की आज सारे नो बजे मोधी सरकार की कैमिनिट की महतपूर मिटिंग होने जा रही है इस मिटिंग में कस्मीर को लेकर बड़ा फैसला आने की संभावना है उमर अबदुल्ला, महबुवा मुप्ति और अन्यनेताओ के नजरबद हो जाने से अब इस की संभावना भी काफी बढ़ गई है कि कस्मीर में बड़ा होने का पटाचेप होने जा रहा है मोधी सरकार तयाया पूरण कर चुकी है वे अब इस मामले को अधिक लंबा खींचने और संस्पैंस बनाए रखने के मूड में नहीं है खास बात यह है कि देश फिर से एक जुठोकर मोधी के साथ कदम ताल कर रहा है इसलिए मोधी भी उमंग और जोस से भरे हैं भारत में बैठे नाग आज नाग पंचवी पर भी जरूर फुप करेंगे क्योंकि ये पूजन योग्य नाग नहीं है ये विश्दंत वाले नाग है जो भारत का दूद भी पीते हैं और भारत को ही काटते हैं इसलिए इन्हें आज बढ़ाई नहीं विदाई दी जा रही है आज आए दोस्तों वीडियो पसंद आया होगा आपसे सिगर बेट होगी तब तक के लिए अनुमती दीजिए जै जवान जै किसान जै हिंद वन्द बातरम